Hello everyone, very warm welcome to all of you. Welcome to TEACHING PATHSHALA और मैं हूं आपकी एजुकेटर ज्योति। आज हम बात करने वाले हैं PLASMA MEMBRANE के बारे में और ये एक काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट टॉपिक है जो कि आपके CSIR NET point of view से बहुत ज़्यादा वेटेज रखता है। ये टॉपिक हम मेनली डील कर रहे हैं from cell cellular organisation unit से और PLASMA MEMBRANE का ये फर्स्ट पार्ट होगा। इसके अलावा एक पार्ट और आएगा because PLASMA MEMBRANE का जो पोर्शन है वो थोड़ा सा ह्यूज है, तो माइट भी ये दो पार्ट में कवर अप होगा, right. So let's proceed. So हम स्टार्ट करेंगे PLASMA MEMBRANE के इंट्रोडक्शन से या फिर आप कह सकते हो उसके फीचर से। सो PLASMA MEMBRANE की बात करें तो कोई भी अगर हम एक सेल कंसीडर करते हैं, मान लीजिए दिस इज अ सेल, तो सेल का एक आउटर कवरिंग होता है या फिर हम कह सकते हैं एक सेल जिस मेम्ब्रेन से इनक्लोज होता है, ये जो एक मेम्ब्रेन होती है, ये मेम्ब्रेन क्या कहलाती है, ये मेम्ब्रेन कहलाती है PLASMA MEMBRANE. यानी हम नॉर्मली कहते हैं कि cell is enclosed by a membrane which is known as a PLASMA MEMBRANE. और मेक श्योर PLASMA MEMBRANE जो होता है वो एक ढंग से कभी-कभी हम इसको सेल मेम्ब्रेन भी कहते हैं। तो ये इसका डेफिनेशन हो गया कि सेल जिस मेम्ब्रेन से इनक्लोज होता है उसे हम PLASMA MEMBRANE कहते हैं। दूसरा नाम जो इसको दिया जाता है वो दिया जाता है सेल मेम्ब्रेन, क्योंकि एक ऐसा मेम्ब्रेन जो सेल के चारों तरफ से कवरेज फॉर्म में है, राइट। अब इसके अगर फीचर्स की बात करें, मतलब इसकी क्या स्पेशलिटी होती है, क्या नेचर होता है, तो जो PLASMA MEMBRANE होता है इसको हम सेलेक्टिवली परमिएबल कहते हैं। What is the meaning of selectively permeable? Selectively permeable का मतलब होता है कि किसी चीज को अलाउ करेगा और किसी चीज को अलाउ नहीं करेगा। So depending upon the nature of that molecule, कि कौन सा मॉलिक्यूल कैसा है उसके नेचर के ऊपर डिपेंड होके किसी किसी पोर्शन को या किसी किसी आप बोल सकते हो कि मॉलिक्यूल्स को PLASMA MEMBRANE नॉर्मली अलाउ कर देगा अपने अंदर से डिफ्यूज होने के लिए, लेकिन किसी किसी मॉलिक्यूल को अलाउ नहीं करेगा। अब जिसको अलाउ नहीं करेगा और अगर उस मॉलिक्यूल की जरूरत है सेल के अंदर, तो वो मॉलिक्यूल क्या करता है, ट्रांसपोर्ट प्रोटीन का हेल्प लेता है। तो हम इस बेसिस पे कह सकते हैं कि PLASMA MEMBRANE क्या होता है, इट इज सेलेक्टिवली परमिएबल, इसके पास एक इलास्टिसिटी होती है, एज वेल एज आप ये कह सकते हो कि एक इम्पर्मिएबल बैरियर क्रिएट करता है उन सारे मॉलिक्यूल्स के लिए जिसका नेचर ऐसा नहीं है कि वो सेल को क्रॉस कर सके। ओके, और स्पेशली ये जो इम्पर्मिएबिलिटी होता है, मतलब किसको ये पास नहीं करने देगा अपने अंदर से, तो मेनली ऐसे मॉलिक्यूल जो कि वाटर सॉल्युबल होते हैं वो मॉलिक्यूल मेनली PLASMA MEMBRANE को डायरेक्टली क्रॉस नहीं कर पाते हैं। फाइन, तो water soluble membrane, water soluble molecule के लिए जो PLASMA MEMBRANE होता है वो एक इम्पर्मिएबिलिटी देता है, मतलब कि वो उसको क्रॉस नहीं करने देता है। तो अगर उसको क्रॉस भी करना है तो उसको कुछ और मीन्स लेना पड़ता है, बट नॉर्मली डिफ्यूज नहीं हो पाते हैं water soluble molecule through the PLASMA MEMBRANE.
अब अगर हम मेम्ब्रेन के पोटेंशियल की बात करें, मेनली सेल मेम्ब्रेन पोटेंशियल हम इसको कहते हैं, तो इसे हम मेनली क्या करते हैं, नेगेटिव कंसीडर करते हैं। अब बहुत से स्टूडेंट्स को यहाँ पे नेगेटिव का जो मीनिंग होता है वो समझ नहीं आता है। जो सेल का मेम्ब्रेन पोटेंशियल होता है वो नेगेटिव इसकी वजह क्यों, किस वजह से होता है, due to the high what, high K plus ion, ठीक है। के प्लस आयन के हाई होने की वजह से सेल का जो मेम्ब्रेन पोटेंशियल होता है वो नेगेटिव होता है। अब बच्चों का ये डाउट होता है कि एज बिकॉज के प्लस यानी जो पोटेशियम आयन है वो खुद पॉजिटिव चार्ज है, तो वो सेल को नेगेटिव चार्ज कैसे प्रोवाइड करता है। तो मेक श्योर जो रेफरेंस पॉइंट होता है, रेफरेंस पॉइंट का मतलब क्या होता है, जब भी आप दो चीज़ों को कंपेयर करते हैं, आई मीन टू से अगर आपको कहना है कि हाँ एक्स वाई जेड स्टूडेंट बहुत अच्छा पढ़ता है, यानी आपने किसी एक बुरे ऐसे स्टूडेंट को देखा है जो कि अच्छा नहीं पढ़ता है, आप उसके कंपैरिजन में उसको बोलते हो। सिमिलरली जब मेम्ब्रेन पोटेंशियल की बात आती है तो सेल के अंदर, ओके, सेल के इंटीरियर में अगर बात करें तो सेल के इंटीरियर में जो पॉजिटिव चार्ज होता है वो काफी ज्यादा कम होता है, सेल के एक्सटीरियर में जो पॉजिटिव चार्ज होता है वो ज्यादा होता है। तो अब अगर हम नॉर्मली देखें तो यहाँ पे हाईली पॉजिटिव होते हैं, हाईली पॉजिटिव, राइट, और यहाँ पे क्या होगी, सेल के अंदर क्या होगा, सेल के अंदर होगा लो पॉजिटिव, ठीक है, लो पॉजिटिव। तो अब ये हाई और लो की वजह से क्या करते हैं, हम बाहर वाले जो इन्वायरमेंट होता है उसको हम पॉजिटिव कंसिडर करते हैं और अंदर वाले इन्वायरमेंट को लेस पॉजिटिव कंसिडर करते हैं। अब less positive is not appropriate designation जो कि हम बोल सकें, तो इसके लिए हम क्या करते हैं, इसको नेगेटिव कंसीडर करते हैं, यानी it is less positive as compare to the outer environment, that is why इसको हम बोल देते हैं नेगेटिव। तो के प्लस आयन जो होता है सेल के इंटीरियर में प्रेजेंट होता है जो कि पॉजिटिव चार्ज आयन है, लेकिन सेल के बाहर जो होता है बहुत सारे पॉजिटिव चार्ज आयन्स होते हैं, जिसकी वजह से के प्लस आयन का प्रेजेंट, सेल के अंदर प्रेजेंट रहना, उसका कंसंट्रेशन काफी कम हो जाता है, और जिस वजह से हमें क्या देखने को मिलता है कि हम मेम्ब्रेन पोटेंशियल को नेगेटिव कंसीडर करते हैं। अब बात आती है कि इसका सिग्निफिकेंस क्या है, मेम्ब्रेन पोटेंशियल नेगेटिव क्यों रहता है, क्योंकि ये जो membrane potential, rather to say membrane potential ही क्यों रहता है, बिकॉज मेम्ब्रेन पोटेंशियल एक सेल को वर्क करने के लिए आप कह सकते हो आइडियल कंडीशन देता है। स्पेशली जब हम मॉलिक्यूल के ट्रांसफर की बात करते हैं, वो मॉलिक्यूल्स जो मेनली डिफ्यूजन्स के थ्रू, ऑब्लिक ऑस्मोसिस के थ्रू पास होने की कैपेबिलिटी रखते हैं, क्योंकि जब एक जगह पे मेम्ब्रेन पोटेंशियल कम होता है और दूसरे जगह पे ज़्यादा होता है, मेनली हम कह सकते हैं इसको कंसंट्रेशन ग्रेडियंट के बेसिस पे, जहां कम होगा और जहां पे कंसंट्रेशन ज्यादा होगा, डिपेंडिंग अपॉन दैट सेल काम करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। स्पेशली अगर एनर्जी इंडिपेंडेंट प्रोसेस की बात करें तो चीजें अपने हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की तरफ मूव करती हैं, फाइन। तो इस बेसिस पे मेम्ब्रेन पोटेंशियल का कंसेप्ट आता है। ऑल्दो सेल का मेम्ब्रेन पोटेंशियल मेनली नेगेटिव होता है due to the presence of K plus ion, ion inside the cell.
इसके बाद अगर हम PLASMA MEMBRANE के कंपोजिशन की बात करते हैं तो कंपोजिशन में मेनली आपको क्या क्या देखने को मिलता है? Obviously it is made up of lipid, तभी तो इसको बहुत ही फेमस तरीके से क्या कहा जाता है, लिपिड बाई लेयर, यानी लिपिड की दो लेयर बनी हुई होती है, बाई लेयर, राइट। हम इसको नॉर्मली क्या बोलते हैं, एल एल बी एल कहते हैं, that is lipid bilayer. दो लेयर होती है लिपिड की। अब लिपिड ही खाली नहीं होता है, ऑब्वियसली उसमें कुछ पोर्शन ऑफ प्रोटीन्स भी एम्बेडेड होते हैं, एज वेल एज कुछ पोर्शन ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स भी आपको देखने को मिल सकता है। लेकिन कार्बोहाइड्रेट जो होता है ये हम इसको मेनली क्या करते हैं, माइनर कंसीडर करते हैं, माइनर अमाउंट में आपको देखने को मिलेगा। मेजर अमाउंट में क्या देखने को मिलेगा, प्रोटीन ऑब्लिक लिपिड का कंपोजिशन देखने को मिलेगा। फाइन, तो इस बेसिस पे अगर हम बात करें कंपोजिशन की तो प्रोटीन क्या करता है, लिपिड बाई लेयर में इंसर्टेड रहता है। और प्रोटीन ये भी हो सकता है कि प्रोटीन जो है अकेला प्रेजेंट हो या फिर प्रोटीन कार्बोहाइड्रेट के साथ मिक्सचर में प्रेजेंट हो। तो अगर हम सिर्फ मॉलिक्यूल्स की बात करें मेनली कि हाँ कौन कौन से चीजें होती हैं जो कंपोजिशन के बेसिस पे डिवाइड की जा सकती हैं, तो PLASMA MEMBRANE लिपिड, प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट तीनों का मिलकर बना होता है। फाइन, स्पेशली जब हम प्रोटीन्स के बारे में पढ़ेंगे तो देखेंगे कि प्रोटीन्स अकेले क्या काम करती हैं, ट्रांसपोर्ट का काम करती हैं। अगर वो कार्बोहाइड्रेट के साथ जुड़ जाती हैं तो हम उसे मेनली ग्लाइकोप्रोटीन्स कहते हैं। तो इन, इन सब बेसिस पे कंपोजिशन देखा जाता है PLASMA MEMBRANE का। एंड एट लास्ट जो लिपिड बाई लेयर का कंसेप्ट है उसे हम मेनली फ्लूइड मोजाइक मॉडल भी कहते हैं, because there is a composition of protein too, इसीलिए वो एक मोजाइक पैटर्न देता है जिसमें कि आप एक ढंग से आप कह सकते हो there is a composition of different thing like lipid हो गया, प्रोटीन हो गया, राइट। सो इस बेसिस पे हम इसको फ्लूइड मोजाइक मॉडल के नाम से भी जानते हैं, as well as lipid, lipid bilayer के नाम से भी जानते हैं। फाइन, जिससे कि लाइक ये जो पर्टिकुलर मॉडल है उसे प्रपोज किसने किया था, that is Singer, that is Singer and Nicolson ने प्रपोज किया था, that is mainly in 1972। तो ये कुछ फीचर्स हो गए किसके, PLASMA MEMBRANE के, जिसके बारे में पता होना काफी जरूरी होता है। जब हम PLASMA MEMBRANE के कंपोजिशन के बारे में पढ़ते हैं या फिर उसके फीचर्स के बारे में पढ़ते हैं तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आते हैं इसके बारे में, जिसे हम कहते हैं फंक्शंस। यानी PLASMA MEMBRANE क्या है ये समझ में आ गया, कहाँ प्रेजेंट होता है ये समझ में आ गया, किससे मिलकर बना होता है उसके बारे में भी हम डिटेल में देखेंगे। लेकिन पहले ये जानना जरूरी है कि भाई ये होता क्यों है, इसका कुछ ना कुछ मेन फंक्शन होगा तभी ये प्रेजेंट है। तो सबसे पहले अगर फंक्शन की बात करें तो ऑब्वियसली ये बैरियर की तरह काम करता है, मतलब हर एक मॉलिक्यूल को नहीं सेल के अंदर आने देगा। ऑब्वियसली सेलेक्टिवली परमिएबल है, यानी गिने चुने मॉलिक्यूल्स को नॉर्मली डिफ्यूज होने देगा और बाकी सबके लिए अगर जरूरी है उनका सेल के अंदर एंटर करना तो ट्रांसपोर्ट प्रोटीन की हेल्प लेगा।
सेकेंड देखिए, that is it help in transport, यानी कुछ ट्रांसपोर्ट प्रोटीन होंगे, ऐसे मॉलिक्यूल जो डायरेक्टली सेल मेम्ब्रेन को क्रॉस नहीं कर सकते हैं, उनको कोई हेल्पर चाहिए, और वो हेल्पर्स कौन होते हैं? वो हेल्पर्स होते हैं ट्रांसपोर्ट प्रोटीन। ट्रांसपोर्ट प्रोटीन ऐसे ऐसे मॉलिक्यूल्स को क्या करते हैं, सेल के एक्सटीरियर से सेल के इंटीरियर में लेकर चले जाते हैं। उसके बाद PLASMA MEMBRANE की बात करें तो वेरी ऑब्वियस ये सेल सिग्नलिंग में इन्वॉल्व है। कैसे इन्वॉल्व है? जैसे कि आपको पता है कि सारे के सारे रिसेप्टर्स जो होते हैं वो सेल मेम्ब्रेन के ऊपर प्रेजेंट होते हैं। जो रिसेप्टर इंट्रासेलुलर होते हैं उनकी तो बात अलग है, वो सेल के इंटीरियर में होंगे, लेकिन जो सेल सरफेस रिसेप्टर्स होते हैं वो मेनली कहाँ प्रेजेंट होते हैं, दैट इज PLASMA MEMBRANE पे प्रेजेंट होते हैं। तो वेरी ऑब्वियस PLASMA MEMBRANE का रोल किसमें हो गया, सेल सिग्नलिंग में हो गया, क्योंकि अगर PLASMA MEMBRANE ही नहीं रहेगा तो वेरी ऑब्वियस सेल सिग्नलिंग कैसे होगी। नेक्स्ट अगर बात करें that is it use to help in the formation of junctions. Junctions यानी मतलब कि क्या हो गया, जो डिफरेंट डिफरेंट जंक्शंस होते हैं जिसके कारण सेल्स क्या करती हैं, इंटरेक्ट करती हैं, राइट। तो नॉर्मली देखा जाए तो जंक्शन क्या है, जंक्शन आप कह सकते हो कि जब PLASMA MEMBRANE कुछ मॉडिफिकेशन लेता है तब वो जंक्शन फॉर्म में, जंक्शन फॉर्म में काम करता है। तो फॉर्मेशन ऑफ जंक्शन में भी कौन काम करता है, PLASMA MEMBRANE काम करता है। तो इस बेसिस पे कुछ इंपॉर्टेंट फंक्शंस के बारे में हमने देखा। इस इंपॉर्टेंट फंक्शंस का जानना आपके लिए बहुत जरूरी है, क्योंकि वन बाय वन ही क्या करोगे आप, कंसेप्ट बिल्ड कर रहे हो कि क्या है, कैसे है और क्या जरूरत है इसकी। फाइन, अब हम सोनली फोकस करते हैं PLASMA MEMBRANE के बारे में। तो यहाँ से आपका एक्चुअल कंसेप्ट शुरू हो जाता है। अभी तक हम पूरा बेसिक डील कर रहे थे, अब यहाँ से एक्चुअल कंसेप्ट शुरू हो जाता है। तो नॉर्मली देखा जाए तो एज बिकॉज दो लेयर है लिपिड की, दैट इज वाई ये कहलाता है bilayer, bilayer of lipid या फिर लिपिड बाई लेयर। अब ये देखा जाता है कि इस लिपिड बाई लेयर को बनाने के लिए टोटल तीन क्लासेस ऑफ लिपिड मॉलिक्यूल की जरूरत पड़ती है। ये जो three classes of lipid molecules हैं जो कि LBL that is lipid bilayer में प्रेजेंट होते हैं, उनका नाम है that is phospholipid, glycolipids and sterol. ये तीन मेजर क्लासेस ऑफ लिपिड्स होते हैं जो कि लिपिड बाई लेयर में आपको देखने को मिल सकते हैं। अब इनका डिटेल भी वेरी ऑब्वियस हम कवर करेंगे बिकॉज फॉस्फोलिपिड के बारे में अच्छा खासा कंसेप्ट है, वो भी डिटेल में। तो आने वाले Video में मैं ऑब्वियसली, अ, फॉस्फोलिपिड्स के बारे में भी कवर करूंगी और ग्लाइकोलिपिड्स और स्टेरॉल के बारे में एक हम आउटर आप कह सकते हो कंसेप्ट लेंगे। इसके बाद अगर हम नॉर्मली बात करें कि ये जो लिपिड्स होते हैं, राइट, ये जो लिपिड हैं वो एक्चुअल में क्या होते हैं, इनका कंपोजिशन क्या होता है, इसके बारे में हम बात करेंगे। तो जब हम लिपिड की बात करते हैं तो इनके पास दो पोर्शन होता है। पहले पोर्शन को हम क्या कहते हैं, पहले पोर्शन को हम बोलते हैं पोलर पोर्शन और दूसरे को हम बोलते हैं नॉन पोलर पोर्शन।
तो एक हो गया आपका पोलर पार्ट और दूसरा हो गया नॉन पोलर पार्ट। पोलर का मीनिंग क्या होता है? पोलर का मीनिंग ऐसा एक नेचर जो कि हाइड्रोफिलिक हो, ठीक है, it will be a hydrophilic. What is the meaning of hydrophilic? Hydrophilic का मतलब होता है वाटर सॉल्युबल, ठीक है। इसका मतलब हो गया कि ये वाटर में सॉल्युबलाइज हो जाएगा। Fine, it will be a water soluble oblique water loving. Non polar का मतलब क्या होता है? नॉन पोलर का मतलब होता है हाइड्रोफोबिक पोर्शन। अब ये तो मालूम हो गया कि हाँ, नॉन पोलर पार्ट का मतलब हो गया हाइड्रोफोबिक पोर्शन, यानी ऐसा पोर्शन जो कि वाटर में सॉल्युबल ना हो। लेकिन ये होते कहाँ कहाँ हैं? तो लिपिड मॉलिक्यूल की जब हम बात करते हैं तो पोलर पार्ट जो होता है ये मेनली कौन सा पोर्शन होता है? हेड पोर्शन, ओके। और नॉन पोलर पार्ट कौन सा होता है? टेल पोर्शन। तो अगर हम इसका डायग्राम इस बेसिस पे बनाना चाहें, मान लीजिए कि ये एक लिपिड मॉलिक्यूल है, तो ये इसके पास एक टेल हो गया, फाइन, और ये इसके पास एक टेल हो गया मान लेते हैं। तो ये जो टेल पोर्शन होगा इसे हम कहते हैं क्या? This will be tail portion. अब ये टेल पोर्शन कौन सा होगा? It will be a non polar, ठीक है, ये नॉन पोलर होगा। और ये जो हेड पोर्शन है, ये वाला हेड पोर्शन, इसे हम कहेंगे पोलर पार्ट। पोलर मतलब क्या हो गया? ये वाटर में सॉल्युबलाइज हो जाएगा, फाइन। तो इस बेसिस पे एक एक लिपिड मॉलिक्यूल में एक पोलर पार्ट होता है, एक नॉन पोलर पोलर पार्ट होता है। अब ऐसे मॉलिक्यूल जिनके पास पोलर और नॉन पोलर पार्ट दोनों होता है, उसे हम मेनली एक नाम देते हैं और इसे हम कहते हैं amphiphilic. What is the meaning of amphiphilic? Amphiphilic एक ऐसा आप कह सकते हो lipid molecule oblique protein molecule हो गया जिसके पास हाइड्रोफोबिक और हाइड्रोफिलिक पार्ट दोनों होता है, ठीक है। In fact amino acid oblique protein में भी मेनली जैसे कि प्रोटीन अमाइनो एसिड का मिलकर बना होता है, तो हम उस वक्त पे ये भी कहते हैं कि जिस प्रोटीन के पास पोलर और नॉन पोलर पार्ट दोनों होता है हम उसे एम्फीफिलिक के नाम से भी जानते हैं। तो इस बेसिस पे हम एक एक लिपिड मॉलिक्यूल को क्या कह सकते हैं? एम्फीफिलिक कह सकते हैं, क्योंकि इनके पास पोलर पार्ट और नॉन पोलर पार्ट दोनों होता है। And last but not the least, that is जो PLASMA MEMBRANE होता है ये मेनली डायनामिसिटी शो करता है, मतलब कि ये कांस्टेंट नहीं रहता है, इसमें कुछ चेंजेस होते हैं, एज वेल एज इसका एक फ्लूइड स्ट्रक्चर होता है, इसलिए हम इसे फ्लूइड मोजाइक मॉडल के नाम से भी जानते हैं। तो इसके साथ हमने एक बेसिक जो होता है लगभग PLASMA MEMBRANE का वो कवर कर लिया। अगले Video में दैट इज पार्ट टू में मैं आपको डील करवाऊंगी, that is mainly from the phospholipids. Okay, sorry, phospholipids के बारे में मैं आपसे बात करूंगी और इसका हम डिटेल कवर करेंगे बिकॉज फॉस्फोलिपिड्स भी बहुत टाइप के होते हैं जो कि ओवरऑल PLASMA MEMBRANE में प्रेजेंट होते हैं।